आज मैं आप लोगों को लेकर चल रही हूँ पंजारा मारकेट हम सब का फेवरेट कितने लोग तो अल्रेटी मुझसे मांग रहे थे कि कब आप बंजारा मारकेट जाओगे कब में बंजारा मारकेट का टूर दिखाओगे आप लोग वैसे एक बात तो काऊंगी मैं बंजारा मारकेट को बहुत पसंद करते हो मेरी तरह जब भी मैं बंजारा मारकेट जाती हू मुझे वहां पर जो नया कलेक्शन आता है वो देखना और जो सबसे बेस्ट लगता है वो अपने घर के लिए लेकर आना बड़ा पसंद है तो फेस्टिवल भी अब धीरे स्टार्ट हो जाएंगे तो मैंने सोचा एक राउंड भी लगा लेती हूँ एक राउंड थोड़ा फेस्टिवल से पहले लगा लेंगे वैसे भी हांपर में किसी काम से भी आई हुई थी तो मैंने सोचा सबसे बेस्ट रहेगा कि पास में ही ब तन्जारा मार्केट घुमाती हूं अपने साथ देखते हैं कि नया कलेक्शन क्या है यहाँ पर है यह अच्छा है लगता है कल बारिश ज्यादा और यह स्नेकिंग के लिए भी आपको अच्छा है यह पकोड़े रखने के लिए बहुत अच्छे है यह इसी शिम्ला यहाँ से लेकर जाज़े हैं तब में पानी भर रहे है क्योंकि बारिश बहुत हुआ है उच्छो यह कितने की हैं कि बालकनी में लाइटिंग करने के लिए अगर दिया जलाना चाहो तो दौनों साइट से अच्छा है क्यूट है इसके अंदर बिस्किट्स रखो किते अच्छे लगें यह शुगर वगेरा रखने के लिए लेकिन यह अच्छी लगें और यह जो पंकिन देख रहे हैं आगाई यह यहां पे न दिया रख सकते हो तो बालकनी में लाइटिंग करने के लिए बहुत अच्छा लगा था यह मुझे पीस और इसकी कॉस्ट थी 800 रूपीज बोट वगेरा के 600 रूपीज थे और जो छोटी वाली बोट दिखाएती मैंने बिस्किट्स के लिए वो 500 और 400 के अराउंड थे और जो कैसरॉल के तीन के सैट होते हैं वो जादा तर 600 650 में मिल जाते हैं लेकिन यह जादा बोल और यह फांटेन वाली शॉप जो है यहां पर आपको एक नाएक मिली जाने वाली है बंजारा मार्केट में रहती है और बाग की डेकोरेशन का समान बहुत अच्छा मिल जाता है बंजारा मार्केट में मैं फिलाल यह बासकेट देख रही थी जो कि मैटल की थी 350 रूपीज में दे रहे थे बड़ी क्यूट सी थी मुझे बड़ा अलक सी लगी यहां पर मैं आ गई हो क्रॉकरी की शॉप पे तो बहुत सारा समान में बंजारा मार्केट से लेकर जाती हूँ जब मुझे लगता है कि प्राइज और चीज जो है वो मुझे अच्छी मिल रही है तो यह अगर आप बंजारा मार्केट से कुछ भी क्रॉकरी की शॉपिंग कर रहे हो तो एक एक पीस को अच्छे से चैक कर लो कहीं डेंट ना लगा हुआ हो कोई भी या कहीं से चटक ना रहा हो तो आपको टाइम ज़रूर लगेगा लेकिन चीज अच्छी मिल जाएगी बाद में 100 रुपीज में टेबल मैट भी काफी अच्छे डिजाइन में मिल रहे थे और सारे के सारे 100 रुपीज में ही थे पंजारा मर्केट में मुझे एक ये फैंसी सी शॉप दिखाए दी जहां पर काफी फैंसी गिफ्ट आइटम वगेरा घर के डेकॉर के समान थे लेकिन बहुत कॉसली बेच रहा था ये बंदा 2100, 2200, 1800, 1900 इसी के रेंज में इसके पास समान थे जो भी वो मैं पूछ रहे थी जिस भी चीज के लिए वो इसी रेंज में था ये स्प्रिंकलर्स मिल रहे हैं लेकिन इन पर ना कलर्स अच्छा नहीं हो रहा है अगर आपको खुदी पेंट करना पड़ेगा अच्छा है ये ना प्लांट्स में पानी देने के लिए काफी अच्छे रहते है 200 रूपीज में मिल रहे थे ये जो मैं दिखा रही हूं मैट ये कपडे वाले मैट थे ये ली 200-300 रूपीज के अंदर थे गोल मैट काफी अच्छे थे ुस शॉप पर मिल रही थी प्लैट्स और वैसी वारे आनी स्नेक वाली यह टूहंडड़ रूपीज में थी और बाकी मैंने यह मिलर वगरा भी पूछे थे तो यह 2,000 रूपीज में थे मिलर यह कैसे थी यह शिमला थे तेन सोर पे तेन सोर पे तेन सोर पे को कितने की यह वाली कितने की है यह वाली सेट है सरवार में बारा सुरू पर मैं तीन जी और यह यह सोला सुरू देगा यह लकड़ी वाला शीशा है भाया यह वाला गोल में है यह टो बड़ा साइज है तो कितने की है यह वाली ट्रे ट्रे नतर बार iç यह वाली लेकन मेरी एक जिनको ना लकडी के फ्रेम में शीशा चाहिए था तो मैंने यहां पर वही पूच रही थी तो बड़े वाले जो शीशे होते हैं जो रेक्टेंगल शेप में होते हैं वह वाले तो फोर थाउजन रुपीज तक यह थे और जो छोटे वाले थे वह 800-900 रुपीज में थे बंजारा मार्केट अज पूरा खाली पड़ा हुआ था एकका दुक्का लोग ही दिखाई दे रहे थे जबकि बंजारा मार्केट बहुत भरा हुआ रहता है लेकिन बारिश की वज़ा से जादा लोग यहां नहीं आ रहे होंगे शायद तो यहां पर जो मैं यह दिखा रहे मैं मेटल के पीसेज यह 2100-2800 की रेंज में थे जो की मुझे लगा परपसफुली महंगे करे हुआ है क्योंकि इतने महंगे यह आइटम नहीं मिलते है इसके हां पच्छिस सो अठारा सो रुपे में आपको यह वाले हैंगिंग वाले मिल जाएंगे और जो बड़े वाले थ इतने का वह यह यह बोल रहे है और 600 का चोटा वाला और 800 का शाइद बड़ा वाला वाव यह कैंडल भी है कैंडल वाली कितना बोला है नोंने फाउजन का बोला है लाइटिंग का भी अच्छा है गिफ्टिंग के लिए अच्छी चीज़ हैं के पास भाई बहुत गर्मी है इतनी गर्मी हो रही है ना इहां पर यह ना हुमिडिटी हो रही है क्योंकि बारिश बारिश के बाद जो हो जाता ना चिपचपापन वो लग रहा है मेरे को पूरा चेहरा लगपत हो रहा था पस मैं खुद सोचती तो में इन दो नहीं आती बारिश का टाइम है तो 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 बारिश का टाइम है मैं क्या एक है भाई हूं घर के लिए वो दिखाऊंगी आपको घर पहुचके तो कल में किसी काम से मार्केट निकले हुई थी तो मैंने सोचा क्यों ना बंजारा मार्केट भी को कर आया जाए क्योंकि वहां से 15 मिनिट की दूरी पही था तो मैंने सोचा एक राउंड लगा लेती हूं लेकिन भाई बंजारा मार्केट पूरा गंदा हो रहा था क्योंकि बारिश हो रही है इन दिनों यहां पर और जब बारिश होती है कहीं भी तो वह मिट्टी वाला जो एडिया होता है वह आलमोस्स सारी शॉप पे सेम सेम साही था तो मैं कहूंगी कि इस टाइम आप बंजारा मार्केट मत जाओ क्योंकि अभी एक महिने का वेट कर लो थोड़ा बारिश खतम हो जाए तब बंजारा मार्केट जाना तो कलेक्शन भी ज्यादा बैटर मिलेगा आपको और साथ म और में आप शॉपिंग अच्छे से गर पाऊंगे क्योंकि कीचव में फिर दिलनी करता करने का मैं खुद भी ना 15 से 20 मृटी बंजारा मार्केट में इससे ज्यादा मार्केट नहीं हूँं मेरा दिलीनी लगा मतलब मतलब बंजारा मार्केट में लेकिन हा जो मुझे चीज तो इसकी स्टैन को साइड में रखती हूं और यह कैटल दिखाती हूं यह कैटल कितनी प्यारी है कहीं से भी अगर आप लोग हो गई हो हम से या किसी भी होम डेकॉर वाली शॉप से तो यह कैटल बहुत महेंगी मिलने वाली है इसकल यह वाले कलर बहुत जादा चल भी रहे ह मार्केट में तो इस कलर का समान बड़ा अच्छा सा लगता है और ये थोड़ी सी स्टाइलिश सी लगी मुझे तो मैंने इसी लिये लिया था लास्ट टाइम भी मैंने देखा था लेकिन काफी महेंगी बोल रहे थे तो इस वार मुझे सही प्राइस पे मिल गई तो ये एक मै इतना रहे थे और वहां पर पसीने भी बहुत आये थे तो फिर इसके बार मैंने सोचा सुबह सुबह उटके आपको हॉल वीडियो दिखाऊंगी और ये मैंने इसके मैचिंग के लिए चार कप जैसे कोई गैस्ट वगएर आ जाए तो मैंने चार ये सोच के लिए पहले मैं बहुत प्यारा लग रहा है स्टेंड के साथ इस टाइट के कैसरोल बहुत ही सुन्दा रहे कैसरोल या फिर आप इसे पॉट भी बोल सकते हो इसमें कोई भी डिश बना कर सर्फ कर सकते हो बहुत प्यारा लगेगा अब तो वैसे भी फेस्टिवल आएंगे तो जब फेस्टिवल आते हैं तो लोग भी घर पर आते हैं हम भी किसी से मिलने जाते हैं तो अच्छी चीजों में अगर आप सर्फ करते तो बड़ा अच्छा लगता है खुद को भी और यह मुझे मिलाई 300 रुपीज इच विद स्टैंड यह स्टैंड यह स्टैंड एसी के साथ है तो इसकी ना आप देखो गहरा ही अच्छे से सर्फ कर सकते हो आपको कैसा लगा बताना मुझे तो बहुत पसंद आया और यह जितना देखने में यहां पर आपको अच्छा लग रहा है ना मैंने बहुत देख बाल के उठाया यह पीस जो दोनों उठाये थे क्योंकि किसी-किसी में बहुत सारी डैंट भी प अच्छा लगता है या किचिन में भी रख सकते हो किचिन में बहुत अच्छा डैकॉर का एक पीस बन जाएगा यह बहुत प्यार है और यह एक और चीज लाई हूं मैं ज्यादा कुछ शॉपिंग नहीं करी चैसा मैं आपको बताया अगर मुझे ज्यादा चीजे समझ में अब मैं टाइम पर जाओंगी तब लेकर आँगी तब ही चीजे नहीं आएंगी दिवाली के साफ से तो अब मैं यह एक मैट लेकर आई हूं लेकिन यह स्कॉयर मैट मेरे पास नहीं था और यह वाला मैट में अपना जो मेरी मेरा जो बैड रूम है नसके बराबर में जो सा तो यह सौरपे में मिल गया था यार सौरपे में क्या जाता है सौरपे के साफ से बखर बढ़िया लगा मुझे उठा लिया ओ माई गाड गाइस इस पर होम सेंटर लिखा हुआ है यह होम सेंटर का पीस है और प्राइस भी देखके बताऊंगी इस पर लेखिए अगर आप नोटिस करोगे तो यहाँ होम सेंटर लिखा हुआ है और इसकी कॉस्ट है 599 रूपीज जिससे मैं लेकर आई हूँ केवल 100 रूपीज में ओ माई गॉड यह तो बहुत सच्छी डील होगी यह तो मतलब मज़ा आगया यार इसे लेके तो सच्छी में और इसका वर्प देखो कितना फिनीशिंग के साथ है कोई भी गड़वर नहीं है लेकिन उनफोर्चुनेटली उनके पास ज्यादा पीस नहीं थे सिफ इसी कलर में दो पीस पचे थे तो कहते हैं स्क्वायर ज्यादा लोग लेते नहीं है मैंने कर नहीं मुझे तो जरूवत है तो यह देखना जब मैं साइट टेबल पर लगाँगे न बहुत प्यारा लगने वाला है बैड्रूम में तो यह कैसा लगा आपको बताना मेरा मीनी सा बंजारा मार्केट का हॉल पसंद आया हो तो लाइक शेयर करना मत भूलना कमें फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इसी प्यार देते रहूं आपनी चौपिंध और आईडिया प्रहस्ता औकर से बंएज लुडेट बाइडाज, आपके साथ शेयर करती रहूंगी झाल झाल